हारुफिक्स सैमसंग S20 FE ब्लेक एंड वाइट डिस्प्ले प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप जी आपने सैमसंग डिवाइस में ब्लेक एंड स्क्रीन प्रॉब्लम सॉल्फ कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपका जो डिवाइस हैं मसंग का ठीक है पुराना टीवी का जो ब्लेक एंड वाइड होते हैं उसका स्क्रीन जैसा यहाँ पर दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है आपका स्क्रीन ब्लेक एंड हो चुका है त इसके वाज़े से आपको यह problem face करना पर रहा है तो इस वीडियो को आं तक देखें मैं आपको बताऊंगा क्या क्या आपको चेक करना है कैसे आपका problem solve होगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को subscribe सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप आप पैसा कमाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा कि किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करक टरें और चेक किजिए यहाँ पर बंड नेवाल है तो तो बंड दोश्तो आप इसको बंड करके आप लाइट मोट को यूज कीजिए ठीक है लाइट मोट को यूज कीजिए आपको ब्लेक और आपको शो होगा उसके बाद आपको नीचे में जाना है डीचिट्टल वेल करना है completely burn कर देना है ठीक है आपका bedtime mode उसके बाद दोस्तों आपको next पर क्या करना है डिस्प्ले पर जाना है और आपका adaptive brightness बन कर दीजे ठीक है यहाँ पर आई comfort शील बन कर दीजे और visibility enhancement पर जाएं ठीक है visibility enhancement तो यहाँ पर सारे setting setting off होना चाहिए high contrast theme high contrast font highlight button color invention और सबसे important setting color correction ठीक है तो इसको burn कर दीजे तो इतना करने के बाद दोस्तों आपका problem solve हो जाएगा सारे साथ दोस्तों software update नहीं है तो software को अपडेट कर लेना और सारे problem solve हो जाएगा ठीक है तो इस तरह के से आपने mobile के black and white display problem solve कर सकते हैं अमीड करते हैं आपको यह वीडियो बसने होगा thanks for watching